कहते हैं अहंकार एक बुरी चीज़ होती है और जहाँ कहीं भी अहंकार का नाम आता है तो सबसे पहले जहन में रावण का ख्याल आता है। तो आज हम बात करेंगे दशहरे के पर्व पर उसी रावण की जो अहंकार के कारण सदियों तक जलाया जाता है और बुराई का प्रतीक माना जाता है। इस वक्त MP News की टीम इंदौर के तिलक नगर क्षेत्र स्थित रावण दहन स्थल पर मौजूद है और मैं बात करूंगा इस रावण की। तो ये रावण क्या कहना चाहता है यहाँ मौजूद जनता से, वो आपको बताना चाहूँगा। यहाँ पर पिछले बावन वर्षों से रावण दहन का आयोजन होता आ रहा है और बात की जाए तो यहाँ का जो रावण है वो इक्यावन फीट का बना हुआ है और उसके जो दस चेहरे हैं, दस अवतार हैं, वो कहीं ना कहीं कुछ कहते नज़र आ रहे हैं। रावण को दशानन इसलिए कहा जाता था कि उसके दस चेहरे थे और ये यही दस जो चेहरे हैं वो रावण के अहंकार को दर्शाते हैं। जब राम और रावण का युद्ध हुआ था तब उन्होंने दस अवतार लिए थे और जिस तरह से दसों अवतारों का वध श्री राम ने किया था और उन्हें बुराई का प्रतीक माना गया था, वही बुराई के प्रतीक को सदियों तक लोगों को रावण के पुतले के रूप में दिखाया जाता है। बात की जाए पूरे मध्य प्रदेश की तो वहाँ हर ज़िलों और हर शहरों में इस तरह के रावण दहन के आयोजन होते आ रहे हैं, लेकिन कभी किसी ने ये नहीं सोचा कि जो रावण का पुतला है वो एक मुख पुतला ना होके कुछ न कुछ संदेश या अपनी कुछ बात कहना चाह रहा है। ये जो रावण मेरे पीछे मौजूद है, मैं बताना चाहूँगा कि इसका जो चेहरा की बनावट है वो इस तरीके से की गई है कि वो उसका अहंकार उसके चेहरे में अलग ही झलक रहा है और हंसता हुआ जो चेहरा है और सीना तान के खड़ा हुआ रावण अपने घमंड को बताने की कोशिश कर रहा है। लेकिन हमेशा रावण की बुराइयों को हम देखें तो रावण को हर साल जो जलाया जाता है या उसको प्रतीक के रूप में दहन किया जाता है, वो कहना गलत होगा। रावण की कुछ अच्छाइयाँ भी थी जो लोगों को ग्रहण करना चाहिए और जिस तरीके से रावण दहन के पहले हम सिर्फ एक पुतले को जलते हुए देख के अपनी खुशी मना लेते हैं, वही खुशी मनाने से पहले हमें यह भी देखना चाहिए कि जो रावण का पुतला खड़ा है उसकी जो तस्वीर है, उस पुतले के जो हाव भाव है वो हमें किस तरह का संदेश दे रहे हैं और किस तरीके से हमारे जीवन में जो बुराइयां हैं उसको दूर करने का संदेश दे रहे हैं। कैमरा पर्सन धर्मेंद्र यादव के साथ शार्दुल राठौर, MP News, इंदौर।